आप लोगों को अगर लगता है कि कोरोना या कोविड नाइंटीन जो है ये कोई मसला नहीं है ये सब एक जूटी साजिश है और ये मरीजों के साथ ये कुछ हो रहा है तो आप क्यूंके हम as health professionals हम जो डॉक्टर्स हैं हम बहुत थके हुए हैं अभी भी मैं कोरोना से डूटी क करके हैं ये मेरे मूँ पे मास्के निशान है और दुखर है मूँ हाथ में लगाया जा रहा तो हम लोग तो क्यूंके मरीजों को एडमिट करकर कर उनका इलाज करकर के बहुत थक गई हैं और हमारे उपर बहुत वर्क लोड है और हमारे पैरामेडिक्स पे भी तो आप काइ असिस्टेंट अमला है उसको भी थोड़ी हेल्प मिले उन्हें भी रिलीफ मिले जो के रोज पॉजिटिव होने हैं जिनके घरवाले रोज मर रहे हैं बिचारों के काम करने वालों के डॉक्टरों के पैरामेडिक्स के उनको भी थोड़ी रिलीफ मिलेगी और आपके अंद ना पैने कोई प्रोटेक्टिव चीज ना पैने हम आपको ऐसे वार में जाने नहीं देंगे हम आपको जुरूर पीपी देंगे क्योंकि हम तो यह मानते हैं कि यह बहुत बड़ी हकीकत है हम अपनी आखों के सामने देख रहे हैं तो आप आएं करोना के पेशेंट्स का ख्या यह आज तक नि देखा कि यह आखिर कौन सा टीका होता है जहर वाला ठीक है ना को यह 12-15 साल में मैंने नहीं देखा तो एक तो मुझे भी बिताएं यह कौन सा टीक है दूसरी बात है कि बाडिज क्यों नहीं दी जाती है कोविड पॉजिटिव पेशेंट्स की उनके घरव अगर आपको वाकरी में लगता है कि नहीं जी ऐसा नहीं है आप आएं आप वॉलेंटियर करें आप आके उनकी डेट बोडिज को देखें